Changan Karvaan, Changan की तरफ से बेसिकली इसके दो वेरिएंट्स हैं, changankarvaanplussimple और changankarvaanplus. हमारे पास इस वक्त मौजूद है changankarvaanplus. आए ज़रा इसके हम विज़िट करते हैं, इसमें क्या फ़ीचर्स हैं और इसमें क्या specifications हैं इसकी। बुनियादी तौर पे इसके तीन से चार कंपेटिटर्स हैं, Suzuki Bolan, Nissan Clipper, Daihatsu Hijet, Honda Acty और fawxpv। fawxpv और सुजुकी bolan तो खैर इसका कंपेटिटर नहीं है क्योंकि वो कंपेरेटिवली इससे ज़रा लो क्वालिटी के हैं। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। बहरहाल honda acty और Nisaan cliper और सुजुकी एवरी इसके कंपेटिटर हैं। बेसिकली पेंट क्वालिटी इसकी बहुत अच्छी है, मटेरियल इसमें बहुत ज़्यादा अच्छा इस्तेमाल किया गया है। चौदह इंच का रिम साइज़ और एक सौ सत्तर बटा सत्तर इसके टायर्स का साइज़ है। एक हज़ार C C five speed manual gear में है। बैक पे क्रिस्टल शाइनी लाइट्स हैं, थोड़ी चौड़ी लाइट्स दी गई हैं, काफ़ी खूबसूरत लगती हैं। इसके फ्रंट पे जो लाइट्स दी गई हैं वो होलोजन प्रोजेक्टेड लाइट्स हैं, एडजस्टेबल लाइट्स हैं। अंदर एक बटन लगा हुआ है, वहाँ से एडजस्ट हो सकती हैं, ऊपर नीचे कम या ज़्यादा आप कर सकते हैं। वो वीडियो में मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे एडजस्ट करना है। ट्रंक इसका काफ़ी वाइड है, इसमें काफ़ी स्पेस है, आप सामान रख सकते हैं। इसमें साथ छोटी सीट्स भी लगा सकते हैं एडजस्ट करके। हम इसे ओपन करते हैं डिग्गी को चाबी के साथ। चाबी इसे ओपन करके मैं आपको दिखाता हूँ इसमें कितनी ज़्यादा स्पेस दी गई है। बैक कैमरा लगाया हुआ है इसको, एलसीडी और बैक कैमरा लगाया हुआ है। ये देखें इसमें डिग्गी में काफ़ी स्पेस है, काफ़ी ज़्यादा सामान रख सकते हैं या छोटी सीट्स भी एडजस्ट कर सकते हैं। इसमें आगे जो सीट्स लगी हुई हैं ये एडजस्टेबल सीट्स हैं। ये bolan में, फा में या Nisaan cliper में ऐसी सीट नहीं है। honda acty में और डाइहाटसू का जो hijet है उसमें एडजस्टेबल सीट्स होती हैं, bolan में, एक्सपीवी में नहीं है। इसकी सीट्स जो हैं ये एडजस्टेबल हैं, आगे पीछे कर सकते हैं आप इनको। इसमें साइड पे एक हैंडल लगा होता है छोटा सा। मटेरियल की क्वालिटी काफ़ी बेहतर है जो इसके कंपटीटर्स हैं उनकी निस्बत। हम इसे अंदर से देखते हैं कितनी स्पेस है, काफ़ी वाइडर स्पेस है। इसमें सीट्स ज़रा कंफर्टेबल लगाई गई हैं, एडजस्टेबल सीट्स हैं, साथ हैंडल दिया गया है, इससे आप सीट्स को एडजस्ट कर सकते हैं। अंदर इसके स्पेस काफ़ी है। अपना सुजुकी bolan और fawxpv में इतनी जगह नहीं होती। इसमें आप एक्स्ट्रा सीट्स भी लगा सकते हैं, इन सीटों को थोड़ा सा आगे पीछे करके।
एसी वेंट्स दिए गए हैं, इसमें बटन है, इसको जैसे अपने अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, ऑन ऑफ कर सकते हैं, लो हाई कर सकते हैं। बैक पे भी एसी वेंट्स दिए गए हैं, फ्रंट पे भी एसी वेंट्स दिए गए हैं। ये हमने इसे ज़रा ज़रा खूबसूरत करके बनाया हुआ है, इसे पर्दे वगैरह लगाए हुए हैं, काफ़ी खर्चा हुआ है। रजिस्टर्ड भी है, आल पंजाब का नंबर लगा हुआ है, बाईस मॉडल है, सिर्फ सात सौ किलोमीटर चला हुआ है। डोर साइड्स पे जो डोर पैनल दिए गए हैं खूबसूरत हैं, मजबूत हैं और क्वालिटी के हैं। यहाँ आके अंदाज़ा होता है कि इसकी कीमत वसूल हो गई है। डैशबोर्ड खूबसूरत है, मजबूत है, शाइनी है। इंटीरियर से अंदाज़ा होता है कि गाड़ी की कीमत वसूल हो गई है। एसी के buttons, FM, AC vents, quality बहुत अच्छी है। एक्सपीवी और bolan की निस्बत तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। अच्छा, इसमें एसी का परफॉर्मेंस बहुत ज़बरदस्त है। एसी का थ्रो कूलिंग बहुत ही ज़बरदस्त है। इसमें जो बटन्स दिए गए हैं वे बड़े नफीस बटन लगाए गए हैं। लाइट की कमी की वजह से सही तरह से नज़र नहीं आ रहा होगा आपको, इसके लिए माजरत है। टोयोटा कोरोला की शेप में खूबसूरत स्पीडोमीटर दिए गए हैं। एक सौ बीस इसकी मैक्सिमम स्पीड है। बिल्ट इन सेंटर लॉकिंग और पावर विंडोज़ दिए गए हैं, बहुत खूबसूरत हैं। हमारे मोहतरम कस्टमर जिनसे हमने ये गाड़ी ख़रीदी है, उन्होंने इसमें एलसीडी और बैक कैमरा भी लगाया हुआ था। एसी की बेहतरीन वेंटिलेशन के लिए डुअल विंग ग्रिल्स दी गई हैं, आगे भी और बैक साइड पे भी। changankarvaanplus अंदर से ये काफ़ी खूबसूरत है। सेंटर लॉकिंग दी गई है, पावर विंडोज़ दिए गए हैं, फाइव स्पीड मैनुअल गियर है। स्टीयरिंग भी लुक में ज़रा डिफरेंट और थोड़ा चौड़ा बनाया गया है। इंटीरियर बहुत खूबसूरत है गाड़ी का। Five speed manual gear transmission है। गाड़ी की सीट्स बहुत खूबसूरत हैं। अगर fawxpv, Suzuki Bolan, Nisaan cliper, हत्ता कि honda acty को भी इसके साथ अगर कंपैरिजन करें तो Changan वालों के साथ हमारी ज़्यादती होगी। ये उनकी निस्बत काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है, खूबसूरत है, मटेरियल में बड़ा अच्छा है। इसके फ़ीचर्स और इसकी स्पेसिफिकेशन उनकी निस्बत काफ़ी बेहतर है। बाहरी लुक बहुत खूबसूरत है। फ्रंट पे होलोजन प्रोजेक्टेड लाइट्स हैं, एडजस्टेबल लाइट्स हैं, फोग लैंप्स बहुत खूबसूरत हैं, ग्रिल बहुत खूबसूरत है, एडजस्टेबल साइड मिरर्स हैं। इन तमाम फीचर्स की वजह से इसकी प्राइस डे बाय डे काफ़ी ऊपर जा रही है। अभी पच्चीस लाख सत्तर हज़ार रुपये की ये गाड़ी ज़ीरो मिल रही है। हमारे पास ये रजिस्टर्ड गाड़ी मौजूद है, ऑल पंजाब रजिस्टर्ड है, सात सौ किलोमीटर चली हुई है, फर्स्ट ओनर है, बायोमेट्रिक मौजूद है। हम इसका डिमांड कर रहे हैं छब्बीस लाख और पचास हज़ार रुपये।